राधे राधे दोस्तों स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर श्री राधा के बारे में अनेक कथाए हम सभी जानते हैं श्री राधा और श्री कृष्ण की प्रीम की अनोखी कथाए और अनोखी लिलाए बिश्व बिख्यात है लेकिन क्या आपको पता है देवर्शी नारद ने भी श्री राधा और श्री कृष्ण के आनेक कथा और लिलाओ में बहुत ही बड़ी भूमी का निभाई है और अन्ते में किस प्रकार देवर्शी नारद श्री जी की किरपा से नारदिय गोपी बन गए आज के इस वीडियो में हम इसी विशे पर बात करेंगे लेकिन उससे पहले आपके अपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें तो चलिए सुरू करते हैं ये कथा उस वक्त सुरू होती है जब गोकुल में श्री कृष्ण प्रकाट होते हैं लेकिन जैसा कि हम सभी जानते हैं श्री कृष्ण इस धर्ती पर अकेले नहीं आते उनके साथ श्री जी भी इस धर्ती पर अपनी किरपा बिखेरनी आती है हम सभी जानते हैं कि श्री राधा माता के घर्व से उत्पर्ण नहीं हुई थी श्री राधा अपने पिता ब्रश्भानू को एक दिब्य पुष्प के ऊपर प्राप्त हुई थी श्री राधा का पिता का नाम ब्रिश भानू था और उनकी माता का नाम कृतिदा था उनके घर में जब श्री जी का आगमन हुआ उस वक्त ब्रिश भानू के घर पर देवश्री नारद आ गए नारद जी ने पूछा कि आपके घर पे किसी बच्चे का जनम हुआ है ब्रिश्भानु जी ने कहा हाँ मेरा श्रिदामा नाम का एक पुत्र है तब नारत जी ने उसे आसिरवाद दिया और पूछा क्या हाल ही में ऐसी कोई बच्ची भी पैदा हुई है उस वक्त ब्रिश्भानु जी ने कहा हाँ कुछ दिन पहले मुझे एक पुत्री का आसिरवाद मिला है देवर्शी नारत ब्रिश्भानु महराज से पूछते हैं मैं क्या आपकी पुत्री को देख सकता हूँ मैं उनकी जनम कुंडली बनाना चाहता हूँ और उन्हें आसिरव देना चाहता हूँ मैं उनके भविश्य के गुनों का वर्णना करूंगा किर्पय चंदन यमुना जल और अन्य सामगरी इकठा करें मैं उस बालिका को आसिरवाद देने के लिए ही आया हूँ उस वक्त व्रिश्भानु महराज घर के अंदर चले गए और देवर्शी नारत ध्यान की समाधी में चले गए देवर्शी नारत जब ध्यान कर रहे थे उस वक्त बच्ची एक सुन्दर युवा रूप में प्रकट हुई ललिता और विशाखा भी उनके दाएं बाएं मोजूद थे उस वक्त ललिता कहती है कि आप क्यूं ध्यान जारी कर रहे हैं आप ख लेकिन क्योंकि उन्हें देखकर उनकी प्यास नहीं बुझी देवर्शी नारत वहां से चले गए और हजारों वर्ष तक नारत कुंड में बिना खाए पिये लगातार राधा मंत्र का जाप करने लगे और उस समय श्रीराधा प्रकट होती है और देवर्शी नारत पर श्री जी की सेवा करते हैं श्री जी की सेवा के लिए तो बड़े से बड़े दीवी देवता भी उत्साहित रहते हैं जिस प्रकार श्री जी की सेवा के लिए श्री कृष्ण कई बार गोपी बने महादेब भी गोपेश्वर बने उसी प्रकार नारत मुनी भी नारतिय हो तो वीडियो को लाइक शेयर आवश्य करें मिलते हैं अगले वीडियो में हरे कृष्णा